Hello commandos, welcome to Biomentors Classes Online. और हम लोग बात कर रहे हैं p block element के बारे में और boron फैमिली पर हम लोग काम कर रहे थे। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको एल्यूमिनियम के बारे में, एल्यूमिनियम से रिलेटेड पॉइंट्स पर हम लोगों ने बात किया था। तो एल्यूमिनियम के जो इम्पोर्टेंट ओर्स हैं पहले हमने उनके बारे में बात किया। तो एल्यूमिनियम में इम्पोर्टेंट ओर कौन-कौन से हैं? कोरंडम, जिसको हम कहते हैं A L two O three, तो A L two O three is called corundum, ठीक है। कोरंडम के बाद दूसरा जो ओर है सब हाइड्रेटेड फॉर्म में मिलते हैं, A L two O three dot single water is called diaspore, A L two O three dot two water is called bauxite, A L two O three dot three water is called gibbsite. इसके बाद cryolite N A three A L F six, और इसके बाद माइका या फेल्डस्पार जिसमें पोटेशियम का कॉम्पोजिशन भी रहता है, K A L S I three O eight को हम कहते हैं फेल्डस्पार या माइका। और माइका में के बारे में मैंने बताया था कि एम पी जो है वो माइका का चीफ प्रोड्यूसर है, ठीक है। अब इसके बाद बात किया हमने इसकी मेटलर्जिकल ऑपरेशन के बारे में, तो बॉक्साइट से हम एल्यूमिनियम को निकालते हैं। बॉक्साइट इसका सबसे चीफ ओर है और बॉक्साइट को पहले कन्वर्ट करते हैं एल्यूमिना में। बॉक्साइट को एल्यूमिना में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास जो प्रोसेस होते हैं वो है बेयर्स, हॉल्स और सरपेक। जब बॉक्साइट में excess of iron oxide present होता है, excess of iron oxide present होता है, तब हम इसको एन ओ एच से ट्रीट करके आगे ले जाते हैं। ये है बेयर्स प्रोसेस। और जब बॉक्साइट के अंदर एक, जब बॉक्साइट के अंदर F E two O three के साथ साथ एस आई ओ टू भी प्रेजेंट होता है, both F E two O three and S I O two is present in bauxite, तब उसको हम आगे कैरी ऑन करने के लिए यूज करते हैं सोडियम कार्बोनेट का, और ये है हॉल्स प्रोसेस। और जब बॉक्साइट के अंदर excess of S I O two present होता है, excess of S I O two is there in bauxite, then इसको कैरी ऑन करने के लिए हम सरपेक्स प्रोसेस यूज करते हैं, जिसमें सरपेक प्रोसेस के अंदर carbon और nitrogen के मिक्सचर के साथ हीट करके इसको हम एल्यूमिनियम नाइट्राइड में कन्वर्ट कर लेते हैं, फिर बॉईल करके एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड और फिर उसके बाद एल्यूमिना में कन्वर्ट करते हैं। तो these are the three process involve to convert bauxite into alumina. अब इसके बाद एल्यूमिना का हमें इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करना होता है।
ये टफ प्रोसेस है, ठीक है, क्योंकि एल्यूमिना बैड कंडक्टर है और इसका मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत हायर होता है। So to reduce the melting point and increase the conductivity it is mixed with fluorspar and cryolite. इसमें फ्लोरस्पार और क्रायोलाइट मिला देते हैं जिससे कंडक्टिविटी बढ़ जाए और मेल्टिंग पॉइंट लो हो जाए, तब ये इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन पे आ जाएगा। इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन के बाद हमें मिल जाता है इम्प्योर एल्यूमिनियम। इम्प्योर एल्यूमिनियम को प्योर करने के लिए हम हूप्स प्रोसेस यूज करते हैं। तो this is the metallurgical operation of aluminium. Recovery of aluminium के अंदर क्या-क्या प्रोसेस आया उसके बारे में हमने बात किया। इसके बाद एयर के साथ अगर रिएक्ट करता है तो अपने ऊपर एल्यूमिनियम ऑक्साइड की लेयर डिपॉजिट कर लेता है। This is called protective layer of aluminium. ये एल्यूमिनियम की प्रोटेक्टिव लेयर है, ठीक है। नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन करने पर ये पैसिव हो जाता है। एच सी एल के साथ A L C L three और एच टू एस ओ फोर के साथ A L two S O four whole thrice बनाएगा। अगर H two S O four concentrated है तो उस समय सल्फर डाइऑक्साइड गैस रिलीज करेगा, और अगर H two S O four diluted है तो हाइड्रोजन गैस लिबरेट करेगा, ठीक है। इसके बाद हमने बात किया गोल्ड स्मिथ एल्यूमिनोथर्मिक प्रोसेस के बारे में। तो what is the Goldsmith aluminothermic process, जिसमें हम हाई मेल्टिंग पॉइंट वाले मेटल ऑक्साइड को, हाई मेल्टिंग पॉइंट वाले मेटल ऑक्साइड को उसके और के उसके मेटल के अंदर कन्वर्ट करते हैं। Metals of high melting point is reduced with aluminium into its metal oxide is reduced into metal. तो metal oxide high melting point वाले मेटल के ऑक्साइड को मेटल के अंदर रिड्यूस कर लेते हैं। क्रोमियम, मैंगनीज, मोलिब्डेनम, कोबाल्ट, इन सभी मेटल के लिए ये ऑपरेशन यूज हो सकता है, ठीक है। उसके बाद हमने बात किया थर्माइट वेल्डिंग के बारे में। तो थर्माइट वेल्डिंग तो नॉर्मल वेल्डिंग जैसा ही है। वेल्ड करने के लिए एक मिक्सचर यूज करते हैं जिसको हम थर्माइट मिक्सचर कहते हैं, जो कि F E two O three और एल्यूमिनियम पाउडर का थ्री टू वन का मिक्सचर होता है। इसको एक बैग में बांध देते हैं, उसमें बेरियम रहता है जिसके हेल्प से इसको बांड करते हैं, मैग्नीशियम रिबन रहता है बाहर। बांड करने के बाद ये मिक्सचर जब मेल्ट होता है तो ये गर्डर के दो टूटे हुए रॉड के दो टूटे हुए हिस्से को जोड़ने के काम में, कनेक्ट करने के काम में आता है। This is called thermite welding. इसको हम थर्माइट वेल्डिंग भी कहते हैं। This is known as thermite welding. अब बात करेंगे इसके बाद हम आज के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं अलम्स के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे Alum के बारे में।
तो <clears throat> alums के बारे में बात करते हैं। Alum क्या होती है इसके बारे में बात करेंगे। Alum को हिंदी में फिटकरी भी कहते हैं, तो alum या फिटकरी। और alums जो होते हैं वो आइसोमॉर्फ होते हैं, ये ध्यान रखना है। All the alums are, all the alums are, all the alums are isomorph. और आइसोमॉर्फ हम किसको कहते हैं? जिसका क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर सेम होता है। अलोमा आइसोमॉर्फ हम किसको कहते हैं? जिसका क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर सेम होता है। तो alums के अंदर 24 वाटर मॉलिक्यूल सभी टाइप के alums में मिलता है। ये इस बात को शो करेगा कि सभी alums का क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर कैसा है, सेम है। तो alums का क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर कैसा होता है, सेम होता है, इसलिए इसको हम आइसोमॉर्फ भी कहते हैं। Alums जो होते हैं वो आइसोमॉर्फ होते हैं, ये ध्यान रखना है। अब बात करते हैं इसके जनरल फॉर्मूले के बारे में। तो देखो जनरल फॉर्मूला क्या है, M two S O four, M two S O four, इसके साथ साथ M two S O four whole thrice dot M two S O four whole thrice, M two S O four whole thrice twenty four water. ये alum का कॉमन फॉर्मूला है, जनरल फॉर्मूला है alums का, ठीक है। तो this is about the general formula of alum. अब यहाँ पे जो दो मेटल यूज हो रहा है, this is relate to M one, तो एम वन टाइप के मेटल की जगह पे क्या-क्या चीजें हो सकती है, तो यहाँ पे Na, K plus, ammonium, ये सब चीजें हो सकती है। Na plus हो सकता है, K plus हो सकता है, अमोनियम हो सकता है। तो ये सब किसकी जगह पे आ सकते हैं, M1 की जगह पे आ सकते हैं, जिसको हमने M1 कंसीड किया है। अब ये M2 वाली जो जगह है यहाँ पे क्या आ सकता है, क्रोमियम, एल्यूमिनियम, क्रोमियम, एल्यूमिनियम और आयरन जैसे ट्राइवैलेंट मेटल आते हैं। तो ट्राइवैलेंट और मोनोवैलेंट का कॉम्पोजिशन रहता है कॉमनली, आप ऐसा ध्यान रख सकते हो। M one is the monovalent and M three is the, and second जिसको हमने एम टू कहा वो कैसा है, ट्राइवैलेंट कॉम्पोजिशन है। तो एम टू क्या है यहाँ पे, ट्राइवैलेंट मेटल का कॉम्पोजिशन है, ठीक है। तो this is about the general formula of alum. Alum का जनरल फॉर्मूला क्या हो गया, M two S O four M two S O four whole thrice और इसके बाद dot twenty four H two O. तो this is about the general formula of the alums. अब कुछ एलम्स के हम फॉर्मूले लिखेंगे और उसको हमको क्या करना है, याद करके रखना है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट बातें क्या-क्या हैं इसमें, क्या-क्या इंपॉर्टेंट एलम्स हैं उसकी बात कर लेते हैं हम। पहला, सबसे जो पहला एलम है उसको हम कॉमन एलम भी कहते हैं, कॉमन Alum और पोटाश alum, common alum और पोटाश alum. तो कॉमन alum या पोटाश alum का फॉर्मूला होता है K two S O four A L two S O four whole thrice A L two S O four whole thrice dot twenty four water. क्या यूज करते हैं नॉर्मली हम इसको वाटर को प्यूरिफाई करने के लिए यूज करते हैं, वाटर के प्यूरिफिकेशन के लिए यूज करते हैं कॉमन एलम को। तो ये हुआ आपका फॉर्मूला पोटाश alum का। ठीक है, अब पोटाश alum के बाद हम अगले एलम पर बात करेंगे और अगला जो alum है वो है chrome alum. Second one is the chrome alum. तो पोटाश alum के साथ साथ अब बात करते हैं क्रोम alum के बारे में। क्रोम alum, potash alum के बाद क्रोम alum. तो K two S O four C R two S O four whole thrice K two S O four, अच्छा यहाँ पे मिस्टेक हो रहा है, ओके, तो there is K two S O four C R two S O four whole thrice C R two S O four whole thrice dot twenty four water. This is the formula of chrome alum. ये क्रोम alum का फॉर्मूला है। कॉमनली ये प्रिंटिंग के लिए यूज होता है, प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी जो होती है उसमें यूज होता है क्रोम alum. अब उसके बाद बात करते हैं फेरिक alum के बारे में। फेरिक alum, फेरिक alum और फेरिक alum में एन एच फोर अमोनियम का कॉम्पोजिशन है, N H four whole twice S O four, N H four whole twice S O four, इसके बाद N H four whole twice S O four, F E two S O four whole thrice, F E two S O four whole thrice dot twenty four water, dot twenty four water. तो this is the formula of ferric alum. ये फॉर्मूला है फेरिक alum का। तो कॉमन एलम्स के फॉर्मूले आपको ध्यान रखना है। और soluble in water, less soluble होते हैं कोल्ड वाटर में, हॉट वाटर में कंप्लीटली सोलुबल होते हैं। ठीक है, और आइसोमॉर्फिक होते हैं alums, each alums having different melting point. और alums जो होते हैं वो डबल सॉल्ट होते हैं। Alums are the double salt. Double salt की क्या प्रॉपर्टी होती है? जब तक वो सॉलिड स्टेट में है तब तक वो alum है, मतलब तब तक उसका अपना एग्जिस्टेंस है, और जैसे ही उनको हम एक सॉल्यूशन में डालेंगे तो ये अपना एग्जिस्टेंस खो देते हैं, लॉस कर देते हैं अपने एग्जिस्टेंस को, ठीक है। तो ये हुआ एल्यूमिनियम से रिलेटेड टॉपिक एक और जिसको हम कहते हैं alum. तो फॉर्मूले ध्यान रखेंगे, आइसोमॉर्फ होते हैं, डबल सॉल्ट होते हैं alums, ये दो इंपॉर्टेंट बातें हैं, इनको भी अलग से ध्यान रखना है, ठीक है। अब उसके बाद एक और एल्यूमिनियम का मिनरल है, उसके बारे में हम थोड़ी सी बात करेंगे, that is ultramarines. Ultramarines, केवल फॉर्मूला ध्यान रखना है, Ultramines, Ultramines, ठीक है। It is an artificial, it is an artificial, artificial lapis lazuli, lapis lazuli, lapis lazuli, artificial lapis lazuli भी इसको हम कहते हैं। और ये रेयर फाइन ब्लू कलर का मिनरल है, rare fine blue colour, rare fine blue colour mineral, नीले रंग का खनिज होता है, दुर्लभ नीले रंग का mineral, rare fine blue colour का मिनरल होता है, लैपिस लाजुली कहते हैं इसको, ठीक है, लैपिस लाजुली कहते हैं इसको, ठीक है। और फॉर्मूला है इसका N A five A L three, N A five A L three S I three, S I three S two O twelve. This is the formula of lapis lazuli. तो क्या ध्यान रखना है, N A five A L three S I three S two O twelve is the formula of lapis lazuli, जिसमें लगभग 12% तक सल्फर रहता है। 12% सल्फर का कॉम्पोजिशन है लैपिस लाजुली। और ये फाइन ब्लू कलर का इंक बनाने के लिए काम में आता है, मतलब प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में प्रिंटिंग के लिए यूज होता है लैपिस लाजुली। तो लैपिस लाजुली का यूज क्या है? प्रिंटिंग के लिए यूज होता है लैपिस लाजुली, ठीक है। और इसके बाद क्लॉथ्स को कलर करने के लिए भी यूज होता है। तो कैलिको प्रिंटिंग कहते हैं उस प्रिंटिंग को बाय नेम। तो कैलिको प्रिंटिंग में यूज होता है और उसके साथ साथ कलरिंग ऑफ क्लॉथ में भी यूज होता है लैपिस लाजुली। तो क्या क्या ध्यान रखना है लैपिस लाजुली के बारे में? कैलिको प्रिंटिंग यूजेस इसके, नंबर वन कैलिको प्रिंटिंग, और दूसरा लॉन्ड्री के लिए यूज होता है, कपड़ों को कलर करने के लिए भी यूज होता है लैपिस लाजुली, ठीक है। किसी क्लॉथ को अगर ब्लू कलर प्रोड्यूस करना है तो उसके लिए भी लैपिस लाजुली यूज होता है। तो this is the important points related with the boron family. ये हमने बात किया boron फैमिली से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट पर, और यहीं से हम लोग आगे अगले ग्रुप में जाएंगे, that is carbon family. तो boron फैमिली के बाद अब स्टार्ट करेंगे carbon फैमिली, ठीक है। और carbon फैमिली में मोस्टली जो मेंबर्स हैं वो कौन-कौन से हैं? Carbon, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और लेड। तो carbon फैमिली में क्या-क्या चीज़ें हमको पढ़ना है, किन-किन एलिमेंट्स के डिटेल के बारे में हमें पढ़ना है, वो एलिमेंट्स हैं। तो अगला जो ग्रुप शुरू करेंगे हम लोग वो है carbon फैमिली। और carbon फैमिली में क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले members carbon, silicon, germanium, tin और लेड, ये मेंबर हैं carbon फैमिली के। Carbon, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और लेड। कॉन्फ़िगरेशन देखोगे तो ये one S two, two S two और टू पी टू। तो जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा? N S two, N P two is the general configuration. ये हो जाएगा आपका three S two, three P two, ठीक है। जर्मेनियम में हो जाएगा four S two, four P two, यहाँ हो जाएगा five S two, five P two और the last one is six S two, six S two और सिक्स पी टू। तो ये हुआ इनका configuration, electronic configuration of the members of the carbon family. Carbon, silicon, germanium, tin and lead are the member of carbon family. ये carbon फैमिली के मेंबर्स हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसके अगले हिस्से पर। तो carbon जो है वो carbon और सिलिका दोनों नॉन मेटल हैं, सिलिका के नॉन मेटल हैं दोनों, non metals carbon and silica. Silica के अंदर मेटलॉइड जैसा कैरेक्टर भी रहता है, तो सिलिका और जर्मेनियम को हम कॉमनली मेटलॉइड भी कह सकते हैं, मेटलॉइड, ठीक है। और टिन और लेड ये दो जो मेंबर्स हैं ये मेटल के फॉर्म में मिलते हैं, tin and lead are the metals. तो डिस्क्रिप्शन क्लियर, carbon सिलिका के अंदर मेटल <clears throat> नॉन मेटेलिक कैरेक्टर होगा तो दोनों को नॉन मेटल में भी रख सकते हैं। सिलिका और जर्मेनियम जो है वो मेटलॉइड जैसा भी काम करते हैं। टिन और लेड दोनों मेटल्स के फॉर्म में मिलते हैं, टिन और लेड दोनों मेटल्स के फॉर्म में मिलते हैं, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात, इसको ध्यान रखेंगे। अगली इंपॉर्टेंट बात यह है, सिलिका और germanium are used as used as semiconductor. Silica और जर्मेनियम को हम सेमीकंडक्टर के जैसा भी यूज कर सकते हैं। सिलिका और जर्मेनियम दोनों अर्धचालक के रूप में प्रयोग में लाए जाते हैं। तो सिलिका और जर्मेनियम दोनों सेमीकंडक्टर। क्या खास बात होती है सेमीकंडक्टर्स की? कैरी ओनली इलेक्ट्रिसिटी, केवल इलेक्ट्रिसिटी कैरी करते हैं, डू नॉट कैरी हीट, उसको हम कहते हैं सेमीकंडक्टर्स, है ना। आधे आधे तो मतलब एक काम करने वाले हैं, केवल इलेक्ट्रिसिटी को कैरी करने वाले हैं, हीट को कैरी नहीं करते हैं सेमीकंडक्टर्स। तो सिलिका और germanium, silica specially photovoltaic cell के अंदर सेमीकंडक्टर के जैसा यूज होता है। सिलिका का सेमीकंडक्टर के जैसा यूज हमें कहां देखने को मिलेगा? फोटोवोल्टिक सेल के अंदर silica as a semiconductor use होता है, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब ऑकरेंस के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो सिलिका और जर्मेनियम दोनों एज अ सेमीकंडक्टर काम कर सकते हैं, दोनों एज अ सेमीकंडक्टर वर्क करते हैं, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब उसमें देखो carbon और सिलिका, तो carbon is found in both native and combined state. क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं? पहली बात, carbon is found both native and combined state, both native and combined state. Carbon free state में भी मिलता है, नेटिव मतलब जैसा दिखता है वैसा भी मिलता है कोल के फॉर्म में, ठीक है। तो नेटिव और कंबाइंड स्टेट दोनों में मिलता है, एंड कंबाइंड स्टेट, तो carbon नेटिव और कंबाइंड दोनों स्टेट में मिलता है। एक ये इंपॉर्टेंट बात। अगली बात, Silica is always present in form of SiO2, sand and quartz. Silica present in nature, silica present in nature, present in nature in form of, in form of SiO2, that is sand, और सैंड का ही एक मॉडिफाइड फॉर्म है क्वार्ट्ज। क्वार्ट्ज के बारे में सभी लोग जानते हैं, इसका इलास्टिसिटी सबसे ज़्यादा होता है, हाईएस्ट इलास्टिसिटी है क्वार्ट्ज का। इसलिए जो प्रेजेंटली क्लॉक्स आते हैं, घड़ियां जो आती है वो सब क्वार्ट्ज क्लॉक्स होते हैं, क्योंकि उसमें टाइम का वेरिएशन नहीं होता है। पहले जो घड़ियां आती थी उसको रोज़ सुबह उठ करके चाबी भरना पड़ती थी उसमें, है ना, पूरा उसको एक तरह से चार्ज करना पड़ता था हाथ से, है ना। अभी वो सब आ गए आपके सेल वाले वॉचेस। तो सेल वाले वॉचेस में क्या खास बात है, क्वार्ट्ज क्लॉक्स कहते हैं इसको, इसमें टाइम का वेरिएशन नहीं होता है। आप जिस टाइम पर इसको सेट कर दोगे, अगर आपका सेल चल रहा है तो लंबे समय तक वो उसी टाइम पर चलेगा, उसमें फ्रैक्शन ऑफ सेकंड का भी वेरिएशन नहीं आता है, ठीक है। जबकि जो पुराने वॉचेस रहते थे उसमें जो भी टाइम आप सेट करते थे वो एक दो महीने के बाद, पंद्रह दिन के बाद थोड़ा बहुत वेरिएट कर जाता था, एक दो सेकंड का टाइम का डिफरेंस आ जाता था, ठीक है। तो सिलिका एसआई जो है वो SiO2 के फॉर्म में प्रेजेंट होता है, जबकि carbon नेटिव स्टेट और कंबाइंड स्टेट दोनों में मिल जाता है। अगले एलिमेंट के ऑकरेंस के बारे में बात करते हैं, ठीक है। जर्मेनियम बहुत कम मात्रा में मिलता है, germanium is present in trace amount of trace amount, ठीक है। और टिन किस फॉर्म में मिलता है, तो tin occurs, tin occurs in form of, tin occurs in form of cassiterite. इसका एक और है केसेराइट, तो टिन बेसिकली केसेराइट के फॉर्म में मिलता है, केसेराइट के फॉर्म में मिलता है टिन बेसिकली, केसेराइट। तो टिन का जो ऑकरेंस है वो कैसेराइट के फॉर्म में है, T E R I T E, T E R I T E cassiterite के फॉर्म में है, जिसको बाय फॉर्मूला हम क्या लिखते हैं, एस एन ओ टू लिखते हैं, और इसको हम टिन स्टोन भी कहते हैं। तो ये भी ध्यान रखना है कि इसी को टिन स्टोन भी कहते हैं। और पीबी जो है, lead, Pb is mainly, mainly present in form of, mainly present in form of, present in form of, mainly present in form of PbS, जिसको गैलिना कहते हैं। PbS के फॉर्म में मिलता है Pb। तो Pb is mainly present in form of PbS, it is called galena, इसको गैलिना भी कहते हैं। तो this is the important point related with the occurrence of the element of carbon family. उसके बाद अब बात करते हैं, तो ये बात क्लियर हो गई, carbon और सिलिका में नॉन मेटालिक कैरेक्टर रहेगा। सिलिका और जर्मेनियम दोनों मेटलॉइड के जैसा काम करते हैं। सिलिका और जर्मेनियम दोनों मेटलॉइड के जैसा काम करते हैं, ठीक है। टिन और लेड दोनों मेटल्स हैं। अब बात कर लेते हैं इनके इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नेचुरली carbon की सबसे ज़्यादा होगी, ग्रुप का फर्स्ट एलिमेंट है electronegativity. Okay, carbon, silica, germanium, tin और लेड। तो अबाउट द इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज 2.5, 1.8, 1.8, 2.5, 1.8, इसका भी ऑलमोस्ट 1.8 और टिन का भी 1.8, मतलब बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं है इसमें। और पीबी में 1.9, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ट्रेंड ठीक है। तो <clears throat> सिलिका को छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी ऑलमोस्ट सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी रखते हैं। carbon को छोड़ दिया जाए तो बाकी सब सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले एलिमेंट हैं। अब उसके बाद बात करेंगे अगले इंपॉर्टेंट पॉइंट पर, दैट इज oxidation state, ऑक्सीकरण अवस्था, oxidation state, oxidation state. तो oxidation state में क्या-क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं उसकी बात कर लेते हैं। Number 1, common oxidation state, common oxidation state, common oxidation state, common oxidation state is plus four. Common oxidation state कितना है? प्लस फोर है। Common oxidation state is plus four. लेकिन आपको पता है कि ये टेंडेंसी डाउन साइड जाने पर कम होगी। तो अगली बात क्या ध्यान रखेंगे इससे, common oxidation state is plus four, but the tendency of, but the tendency of, tendency of plus four oxidation state, plus four oxidation state, tendency of plus four oxidation in state, tendency of plus four oxidation state decreases downside in the group, decreases downside in the group, decreases downside in the group. लेकिन प्लस फोर की टेंडेंसी नीचे जाने पर क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। The tendency of plus four oxidation state decreases downside in the group, ठीक है, decreases downside in the group. और कारण इनर्ट पेयर इफेक्ट, कारण क्या है, इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो अगली बात जो ध्यान रखेंगे वो क्या ध्यान रखेंगे, the oxidation state, the the stable oxidation state में कहूं तो ज्यादा बेटर रहेगा, the stable oxidation state, the stable oxidation state for Pb to Pb, the stable oxidation state for Pb, stable oxidation state for lead is plus two. Lead का common oxidation state क्या है, प्लस टू है, because of inert pair effect, because of inert pair effect, because of inert pair effect. बड़े साइज का एटम है तो एस ऑर्बिटल के जो इलेक्ट्रॉन हैं वो आसानी से एक्साइटेड स्टेट में शिफ्ट नहीं होते हैं, तो because of inert pair effect. तो इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण जो लेड है उसका कॉमन oxidation state क्या है, प्लस टू है। ठीक, ऐसा नहीं कि लेड प्लस फोर शो नहीं करेगा, लेकिन उसकी टेंडेंसी बहुत कम होगी। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट बात जिसको हमको ध्यान रखना है। लेड के लिए कॉमन oxidation state क्या है, टू प्लस, तो ये ध्यान रखेंगे। For Pb, for Pb the stable oxidation state, stable oxidation, stable oxidation state is plus two, और for tin stable oxidation state, stable oxidation state is plus four and compound of S N two, compound of compounds of S N two plus act as, act as reducing agent. और एस एन टू प्लस के जो कंपाउंड हैं वो रिड्यूसिंग एजेंट के जैसा काम करते हैं। Compound of S N two plus is act as reducing agent. S N two plus के जो कंपाउंड हैं वो रिड्यूसिंग एजेंट जैसा काम करते हैं। और जबकि पी बी फोर प्लस के जो कंपाउंड हैं, पी बी फोर प्लस के जो कंपाउंड हैं act as oxidizing agent, as act as oxidizing agent, oxidizing agent. ऐसा हम लोगों ने थैलियम में भी बात किया था। थैलियम भी डिकम्पोज होता रहता है, प्लस थ्री से प्लस वन में जाने की कोशिश करता रहता है थैलियम, तो वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसा काम करता है थैलियम। ठीक है, यहाँ पे पी बी फोर प्लस जो है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मतलब पी बी टू प्लस में चेंज होने की टेंडेंसी रखता है, तो रिड्यूस होने की टेंडेंसी रखेगा, मतलब कैसा काम कर रहा है, act as a oxidising agent. तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के जैसा काम करने की कोशिश करता है पी बी फोर प्लस। तो पी बी प्लस फोर में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसी टेंडेंसी रहती है। This is the important point, है ना। तो P B four plus oxidising agent जैसा काम करेगा, जबकि पी बी टू प्लस जो है वो reducing agent, S N two plus भी रिड्यूसिंग एजेंट के जैसा काम करता है। और ये नेचर का जो चेंज है वो इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण आता है। The change in the nature due to inert pair effect. अब बात करते हैं अगले पॉइंट पर। तो that point is, सभी एलिमेंट जो हैं वो टेट्रावैलेंट भी होते हैं, बैलेंस सेल में चार इलेक्ट्रॉन रहते हैं तो टेट्रावैलेंट रहेंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात और ध्यान रखना है। उसके बाद बात करते हैं अगले प्रॉपर्टी के बारे में, that is catenation. अब यहाँ से देखिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी शुरू होगी। Catenation, catenation तो catenation को हिंदी में कहते हैं श्रृंखलन, श्रृंखला बनाने की tendency, long chain formation tendency is called catenation. तो property of self linking of element कैसे डिफाइन करेंगे? Property of self linking of element is called catenation. क्या ध्यान रखना है? Property of self linking, property of self linking of element, property of self linking of element is called catenation. Property of self linking of element is called catenation. तत्वों के स्वतः जुड़कर श्रृंखला में परिवर्तित होने का गुण श्रृंखलन कहलाता है। ठीक है, तो property of self linking of element is called catenation. This tendency, this tendency, this tendency is maximum, this tendency is maximum in carbon atom. ये टेंडेंसी carbon में सबसे ज्यादा होती है, मैक्सिमम इन carbon एटम। कारण स्मॉलर साइज, और साइज छोटा है तो न्यूक्लियर चार्ज हायर होगा। Smaller size, higher, higher nuclear charge, higher nuclear charge and tetravalent character, tetravalent character और टेट्रावैलेंट कैरेक्टर। तो ये तीन कारण हैं जो carbon के catenation की प्रॉपर्टी को मैक्सिमम कर देते हैं। साइज छोटा तो अट्रैक्ट कर पाएगा, हायर न्यूक्लियर चार्ज, ठीक है, और परफेक्टली टेट्रावैलेंट कैरेक्टर होता है क्योंकि बैलेंस सेल में चार इलेक्ट्रॉन हैं और चार की और जरूरत है, तो कॉमनली क्या करता है, कोवेलेंसी बनाने की कोशिश करेगा। चार हैं, चार चाहिए, तो कॉमनली क्या करेगा, कोवेलेंसी बनाने की कोशिश करेगा। इसलिए अगर आप catenation की बात करते हैं हम लोग, तो मीथेन के बाद ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, दस carbon, बीस carbon, तीस carbon, चालीस carbon तक का एसोसिएशन कर लेता है, ठीक है ना। मतलब मीथेन एक carbon से शुरू करके हायर carbon, पेट्रोल, डीजल, इसके बाद आपका वैसलीन, इसके बाद आपका जो टार तक का एलिमेंट, टार तक का जो कंपाउंड है वो सब carbon के कंपाउंड है। It is association of different number of atoms of carbon. ये सब carbon एटम के एसोसिएशन से बने हुए हैं। तो this is called catenation tendency. इसको हम कहते हैं catenation के फॉर्मेशन की टेंडेंसी। अब बात करते हैं किसकी catenation एनर्जी कितनी होगी अगर कभी पूछा तो। तो नेचुरली carbon carbon के लिए मैक्सिमम तो catenation और catenation energy, bond catenation energy किस बॉन्ड के लिए कितनी होगी, carbon carbon के लिए मैक्सिमम दैट इज 83 kilo calories per mole, 83 kilo calorie per mole, तिरासी किलो कैलोरी पर मोल होती है carbon carbon के लिए। सिलिका के लिए थोड़ी कम हो जाएगी carbon से, बट सिलिका में भी Catenation की टेंडेंसी रहती है, इसीलिए वो सिलिकेट्स बनाता है, डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म के सिलिकेट जनरेट करता है। तो सिलिका में 54, सिलिका के बाद आया जर्मेनियम, जर्मेनियम में आ जाएगी ये एनर्जी 40, उसके बाद टिन, एस एन एस एन मतलब टिन में भी Catenation की टेंडेंसी होती है लगभग 37। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे एक और आएगा, PB do not show catenation, do not show catenation, PB catenation show नहीं करता है, ये ध्यान रखना है। PB do not show catenation. Lead में श्रृंखलन का गुण नहीं होता है, PB do not show catenation, ठीक है। Then इसके बाद हम लोग अगले इंपॉर्टेंट पॉइंट पर बात करने वाले हैं, that is reactivity towards air, how to reacts with air. तो रिएक्टिविटी, रिएक्टिविटी विथ एयर, तो पहली बात तो ध्यान रखना है लेस रिएक्टिव होते हैं, लेस रिएक्टिव, लेकिन डाउन साइड जाने पर रिएक्टिविटी इंक्रीज होती है। Less reactive, reactivity decreases, increases down side in the group, sorry, reactivity increases, reactivity increases down side, और रिएक्टिविटी डाउन साइड जाने पर क्या होगी, इंक्रीज होगी। Reactivity increases down side in the group, नीचे जाने पर मतलब carbon से लेड की तरफ जाने पर क्रियाशीलता बढ़ेगी, reactivity increases down side in the group. अब रिएक्ट करेंगे एयर के साथ तो क्या कर लेंगे, ऑक्साइड बनाएँगे। जब बॉन्ड करते हैं हम carbon को ऑक्सीजन के साथ तो क्या बनता है, ऑक्साइड बनता है, ठीक है। तो carbon प्लस ऑक्सीजन क्या बनाएगा, carbon डाइऑक्साइड। अगर आपने उसको फ्री ऑक्सीजन दे के रखा है जितना चाहिए तो carbon डाइऑक्साइड, लिमिटेड देंगे तो carbon मोनोऑक्साइड बनेगा, है ना। तो C प्लस ओ टू तो क्या बना देगा, C O two, S I plus O two, S I plus O two, it gives S I O two.
G E plus O two, तो G E O two, ten S N plus O two, it gives S N O two, और P B plus O two, तो पी बी ओ टू, तो लेड डाइऑक्साइड। नॉर्मल एयर के साथ ये पी बी ओ बनाता है, तो यहाँ पे ध्यान रखना है इसकी नॉर्मल टेंडेंसी क्या है, पी बी ओ बनाने की है, ना कि पी बी ओ टू बनाने की। ठीक है, तो ये एयर का इफेक्ट है carbon के कंपाउंड के carbon फैमिली के मेंबर के ऊपर एयर के इफेक्ट के बारे में हम लोगों ने बात किया। अब इन ऑक्साइड्स के बारे में भी थोड़ी हम लोग और बात करते हैं, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको भी डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो देखो CO2 और SiO2 दोनों जो कंपाउंड हैं ये both the compounds are acidic. दोनों कंपाउंड कैसे हैं, एसिडिक नेचर वाले हैं। दोनों कंपाउंड कैसे हैं, एसिडिक नेचर वाले हैं। इसके बाद आया GeO2 और SnO2, तो GeO2 SnO2, GeO2 SnO2, SNO और PbO, अगर मोनोऑक्साइड है तो SNO और SNO और PbO, SNO और PbO, साथ में PbO2 को भी कवर कर लीजिए, PbO2 भी रहता है। तो इतने जो ऑक्साइड हैं इधर वाले, ये सब कैसे हैं, एम्फोटेरिक हैं। These oxides are amphoteric. ये सब ऑक्साइड कैसे हैं, एम्फोटेरिक नेचर के हैं। ठीक है, तो carbon के ऑक्साइड, carbon डाइऑक्साइड कैसा है, acidic. Carbon dioxide is acidic, G S I O two is acidic, G E O two, S N O two, P B O two, S N O, P B O are amphoteric compound. ये सब कैसे हैं, एम्फोटेरिक कंपाउंड हैं। तो ये सब कैसे हैं, एम्फोटेरिक कंपाउंड हैं। और एक इंपॉर्टेंट ब्लॉक पॉइंट और आएगा, carbon monoxide is neutral. Carbon monoxide कैसा है, न्यूट्रल ऑक्साइड है। Neutral carbon monoxide is neutral, क्योंकि ये सब चीजें पूछते हैं इसलिए बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है। तो carbon मोनोऑक्साइड कैसा है, न्यूट्रल है।
ठीक है, तो carbon मोनोऑक्साइड कैसा है? एक न्यूट्रल ऑक्साइड है। अब यहाँ पे ऑक्साइड से रिलेटेड एक और पॉइंट बचा हुआ है जिसको हमें डिस्कस करना है, वो ये कि CO2 जो है, CO2 जो है वो कैसा है? गैस है। और SiO2 जो है वो कैसा है? सॉलिड है। रेत कैसी होती है, क्वार्ट्ज कैसा होता है? सॉलिड होता है, बट वेरी हार्ड सॉलिड कह सकते हैं हम। जबकि CO2 कैसा है? गैसस स्टेट में मिलने वाला कंपाउंड है। तो CO2 is gaseous compound present in gaseous state. Linear structure होता है CO2 का और 180 डिग्री का बॉन्ड एंगल होता है। Linear structure with 180 degree bond angle. तो अब आपसे इसका लॉजिक पूछेंगे कि why CO2 is gas and SiO2 is solid. CO2 gas है तो क्यों है, उसके बारे में बात करेंगे। अब तो जरा CO2 के स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं। तो देखो CO2 के अंदर सेंटर क्या है? carbon. तो carbon बैलेंस सेल में कैसा हो जाता है? One S two, two S one और टू पी थ्री। ये carbon का एक्साइटेड स्टेट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, मतलब carbon के पास चार इलेक्ट्रॉन हैं बैलेंस सेल के अंदर। ध्यान से समझेंगे इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो four valence electron is there in the carbon. Carbon के बैलेंस सेल में कुल चार इलेक्ट्रॉन है। दूसरा कंबाइनिंग एटम क्या है इसका? What is the next, next combining क्या है इसका? ऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन की सिचुएशन देखते हैं। बैलेंस सेल कैसा है? Two S two, two P four, two S two, two P four. तो ये तो लोन पेयर हो गए। एक और लोन पेयर आ गया ऑक्सीजन के पास, और एक ऑक्सीजन के पास दो कंबाइनिंग इलेक्ट्रॉन है। किधर पे? carbon का कंबाइनिंग ऑर्बिटल क्या है? Two S two P. What is the combining orbital in carbon? Two S two P. What is the combining participating orbital of oxygen? That is again two S two P. तो carbon और ऑक्सीजन दोनों के जो कंबाइनिंग ऑर्बिटल हैं वो कैसे हैं? टू एस और टू पी, टू एस और टू पी हैं। एक बात, दोनों का साइज कैसा है? छोटा है, smaller size and same combining energy level, two S two P, two S two P. इसके कारण क्या करेगा, एक carbon एक ऑक्सीजन के साथ सिग्मा बॉन्ड बनाएगा और दूसरा carbon, दूसरा ऑक्सीजन दूसरे carbon के साथ एक सिग्मा बॉन्ड बनाएगा।
ये हुआ इसका टू एस टू लेवल, तो इसका कोई काम ही नहीं है। तो एक ऑक्सीजन ने इधर सिग्मा बनाया, एक ऑक्सीजन ने इधर सिग्मा बनाया, तो हाइब्रिडाइजेशन कैसा हो गया, sp हाइब्रिडाइजेशन हो गया। और ये जो दो इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं ये क्या बनाएँगे, पाई बॉन्ड। ये इलेक्ट्रॉन भी क्या बनाएगा, पाई बॉन्ड। कहाँ पे बन रहा है पाई बॉन्ड? इसका भी पी ऑर्बिटल है टू पी का और उसका भी टू पी का ऑर्बिटल है, इसका भी टू पी ऑर्बिटल और उसका भी टू पी ऑर्बिटल। तो this is P pi P pi bond. Pi bond कहाँ बन रहा है, पी ऑर्बिटल में। तो this is called P pi P pi bond. तो CO2 के स्ट्रक्चर में क्या हुआ, दोनों carbon ने एक एक सिग्मा बॉन्ड बनाया और क्योंकि दोनों का साइज छोटा है, कंबाइनिंग ऑर्बिटल्स सेम है, तो एनर्जी भी ऑलमोस्ट सेम होगी, इसलिए सिग्मा बॉन्ड के साथ साथ क्या बन जाएगा, पाई बॉन्ड भी बन जाएगा। तो सिग्मा बॉन्ड के साथ साथ पाई बॉन्ड भी बन गया, तो अब carbon की बैलेंसी कंप्लीट हो गई। carbon की बैलेंसी चार होती है और कंप्लीट हो गई, देख लीजिए आप, carbon की बैलेंसी चार कंप्लीट हो गई। तो जब बैलेंसी कंप्लीट हो जाएगी तो this CO2 is escape from the system, जहाँ बन रहा है वहाँ से निकल के बाहर चला जाएगा, ठीक है। तो CO2 अगर एक मॉलिक्यूल बना और चला गया, एक मॉलिक्यूल बना और चला गया, तो कैसा रहेगा, गैसियस स्टेट में एग्जिस्ट करेगा, इसलिए ये, ठीक है, दो मॉलिक्यूल के बीच ऐसा कोई इंटरैक्शन फोर्स नहीं लगने वाला है, क्योंकि जैसे ही इसकी बैलेंसी carbon की कंप्लीट होगी ये सिस्टम से एस्केप कर जाएगा। तो the logic is in the single sentence, due to formation of P pi P pi bond, ठीक। तो अब हम लोग थोड़ा इसको डिस्क्राइब कर लेते हैं ताकि आपको इसको अगर कभी देखना हो, स्टेटमेंट्स भी पूछें तो आपको कोई दिक्कत ना हो। तो carbon डाइऑक्साइड कैसा है, गैसियस स्टेट में मिलने वाला कंपाउंड है। तो क्या ध्यान रखेंगे, इन CO2 carbon dioxide के अंदर, तो CO2 कैसा है, CO2 की बात कर रहे हैं हम लोग, तो CO2 लीनियर मॉलिक्यूल है, linear molecule with 180 degree bond angle, linear molecule है जिसका बॉन्ड एंगल 180 डिग्री होता है, ठीक है। और carbon इसमें छोटे साइज का एटम है और उसका एनर्जी भी हाई होगा। ऑक्सीजन और carbon के जो कंबाइनिंग ऑर्बिटल हैं वो ऑलमोस्ट सेम एनर्जी वाले हैं, तो लीनियर साइज का लीनियर मॉलिक्यूल है carbon डाइऑक्साइड, ठीक है। Linear molecule is the carbon dioxide, okay, smaller size, smaller size and same energy combining orbital of combining orbital of carbon, that is 2s2p, and oxygen, that is 2s2p। ठीक है, तो दोनों carbon का साइज स्मॉलर है और जो कंबाइनिंग ऑर्बिटल है वो दोनों के कैसे हैं, टू एस टू पी और two s two P. Due to this, due to this it forms sigma bond and also form, also form P pi P pi bond. ठीक है, तो इसके कारण ये क्या करता है, सिग्मा बॉन्ड बनाता है and at the moment it forms pi bond. Sigma bond के साथ साथ पाई बॉन्ड का भी फॉर्मेशन करता है। So each molecules having individual existence, जिससे सभी मॉलिक्यूल का अपना अपना अलग-अलग एग्जिस्टेंस रहता है। ठीक, अब बात करते हैं SiO2 के बारे में। इसका दूसरा हिस्सा SiO2 solid है तो क्यों है, तो SiO2 में देखो क्या होगा, large size of silica, silica का साइज बड़ा, large size of Si, Si का साइज थोड़ा बढ़ गया, less, uh, different energy, different energy, different energy of three S three P orbital of silica and two S two P orbital of oxygen, orbital of oxygen, दोनों के जो कंबाइनिंग एनर्जी लेवल है उनकी एनर्जी वेरिएट कर रही है। Different energy of three S and three P orbital of silica and two S and two P orbital of oxygen. Do not undergo, do not undergo the formation of p pi p pi bond, do not undergo the Formation of, do not undergo the formation of P pi P pi bond, इसलिए ये P pi P pi bond का फॉर्मेशन नहीं करेगा। Do not undergo the formation of P pi P pi bond. It is, it is sp3 hybridized, sp3 hybridized, hybridized three dimensional network, three dimensional network, इसलिए ये sp3 hybridized 3D network का फॉर्मेशन करता है। अपनी बैलेंस ही तो उसको पूरा करना ही है चार ना, तो क्या करेगा, अब पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन हो नहीं सकता क्योंकि सिलिका का साइज बड़ा हो गया, सिलिका और ऑक्सीजन के कंबाइनिंग ऑर्बिटल की एनर्जी भी वेरिएट कर रही है, तो पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं कर पाएगा। P pi P pi bond formation SiO2 के केस में पॉसिबल नहीं है। उसके कारण क्या करेगा फिर, अपनी बैलेंसी को पूरा करने के लिए सब सिग्मा बॉन्ड बनाएगा और इस तरीके से एक थ्री डायमेंशनल नेटवर्क का फॉर्मेशन कर लेगा। It forms a three dimensional network. तो बैलेंसी को कंप्लीट करने के लिए इंतजार करेगा एक ऑक्सीजन का, फिर अगले ऑक्सीजन का, फिर अगले सिलिका ऑक्सीजन कॉम्बिनेशन का, and resultant a three D network. तो S P three hybridised three dimensional network होता है SiO2 का, इसलिए ये सॉलिड स्टेट में मिलता है। सिंपली लॉजिक में हम कह सकते हैं कि carbon डाइऑक्साइड में पाई बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी थी, P pi P pi bond का फॉर्मेशन करता है carbon डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल, इसलिए वो गैस स्टेट में एग्जिस्ट करेगा। एज इट इज SiO2 जो है वो सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करेगा। ठीक है, इसी तरीके से देखो, कभी आपसे पूछेंगे N2, तो nitrogen मल्टीपल बॉन्डिंग कर सकता है, nitrogen P pi P pi bond का फॉर्मेशन कर सकता है, तो कैसा है, गैस है। फास्फोरस नहीं कर सकता है, तो फास्फोरस वैक्सी सॉलिड के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, तो फास्फोरस कैसा है, सॉलिड है। अगले, तो अगले ग्रुप में जब आप जाओगे तो ऑक्सीजन कैसा है, गैस है। फिर से सल्फर कैसा है, सॉलिड है। तो ऑक्सीजन में क्या होता है, P pi P pi bond बन सकता है, ऑक्सीजन में P pi P pi bond बनाता है। सल्फर का साइज बड़ा हो जाता है तो sulphur P pi P pi bonding नहीं कर पाएगा, और P pi P pi bonding अगर सल्फर नहीं करता है तो सल्फर सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करेगा और सल्फर का मॉलिक्यूलर मास भी इस कारण से बहुत हाई हो जाता है। एस एट के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ये पकड़ रिंग स्ट्रक्चर जनरेट करता है क्राउन शेप का सल्फर। ठीक है, तो ये सारी चीजें क्लियर। तो देखो carbon डाइऑक्साइड गैस स्टेट में मिलता है क्योंकि वो P pi P pi bond बना सकता है। ठीक है, SiO2 में P pi P pi bonding possible नहीं है, इसलिए वो sp3 hybridized three dimensional network का फॉर्मेशन करता है और सॉलिड स्टेट में मिलता है। एज it is जब हम अगले ग्रुप में आए तो nitrogen कैसा है, गैस है, और फास्फोरस कैसा है, सॉलिड है। तो nitrogen में मल्टीपल बॉन्डिंग हो सकती है, P pi P pi bond बन सकता है क्योंकि two S two P of one nitrogen, two s two p of other nitrogen is combined. So at the time of formation of sigma bond, it is able to form pi bonds. It is exist in gas state where phosphorus में साइज बड़ा, इसलिए फास्फोरस सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करेगा। अगले ग्रुप में जब आप चलोगे, अगली फैमिली में जब हम बात करेंगे तो ऑक्सीजन कैसा है, गैस है, सल्फर कैसा है, सॉलिड है। Again the logic is same, due to formation of p pi p pi bond, oxygen is gas and sulfur is solid. ठीक है, तो ये है इसके गैसियस स्टेट और सॉलिड स्टेट के एग्जिस्टेंस की बात। अब अगले लेक्चर में हम लोग पी ब्लॉक में आगे काम करेंगे, carbon फैमिली में उसको फिनिश करने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं है तो अगले लेक्चर में उसको फिनिश कर देंगे। ओके।